दोस्तों नमस्कार, Khabar India की टीम पहुंच चुकी है सुल्तानपुर और सुल्तानपुर की ये विधानसभा है इसौली और इसौली का जो राजनीतिक मूड है वो क्या है वो जानने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर अगर देखेंगे तो सबके सिर पर भगवा बंधा हुआ है। क्या लग रहा है अब की बार सुल्तानपुर पूरा भगवामय हो गया है क्या?
जी जी जी।
क्या नाम है आपका?
पंकज पांडे।
तो क्या लग रहा है पांडे जी अब की बार इसौली क्या सोच रहा है अब की बार?
इसौली कमल का फूल खिलाएगा आपकी?
पिछली बार तो नहीं खिला पाए।
नहीं, इस बार खिलाएगा, हंड्रेड परसेंट खिलाएगा।
इसौली में इस बार ललकार है, लहर नहीं है, ललकार है। केवल इस बार पूरे विधानसभा में सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा लहर जो है इसौली में है और इसौली हम लोग दस हज़ार वोटों से जीतेंगे।
कैसी ललकार है, किसको ललकारा जा रहा है?
ये ललकार, ये राम मंदिर की ललकार है इसौली में।
जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, यही है यूपी की ललकार।
हम उनको लाएंगे, फिर से हम भगवा लहराएंगे।
पक्का मूड बन बना लिया है
पक्का, कहीं उसमें कोई
तो क्या लग रहा है, पिछली बार तो ये ललकार खाए गायब सी हो गई थी, धूमिल सी हो गई थी।
नहीं नहीं, पिछली बार नहीं, धूमिल नहीं हो गई थी, कुछ वोटों से हम लोग हार गए थे। अगली बार भी हम लोग जीतने के ही मूल में पूरा चुनाव लड़े थे और इस बार दस हजार वोटों से हम जीत जाएंगे।
तो क्या लग रहा है बजरंगी भाईजान अब की बार कुछ गुल खिला पा रहे हैं?
बजरंगी भाईजान पूरा गुल खिला रहे हैं एकदम पूरे इसौली में।
क्या नाम है सब?
रविशंकर मिश्रा।
मिश्रा जी, क्या मूड लग रहा है अब की बार सुल्तानपुर क्या चाह रहा है?
सुल्तानपुर ये चाह रहा है कि अब की अपने प्रत्याशी को इतने भारी मतों से जिता दें कि विपक्षी कहीं खड़ा ही न रह पाए।
ये वही सुल्तानपुर है जहां पर मोदी जी आए थे, प्लेन उड़ाए थे और उसके बाद अखिलेश जी ने कहा था कि ये रोड हमने बनाया है, यहाँ तो सिर्फ रिबन काटने के लिए आए मोदी जी।
देखिए, विपक्ष की आदत तो हमेशा झूठ बोलने की है। आप खुद भी देख रहे हैं, पत्रकार हैं, मोदी जी पर आज उंगली पूरा विश्व नहीं उठा पा रहा है, लेकिन हमारा विपक्ष कोविड से लेकर उनकी सारी योजनाओं पर, सर्जिकल स्ट्राइक से लेकर और भी जितनी योजना सब पर वो उंगली ही उठा रहा है। उसका एक ही काम है, खाली विरोध करना, ना कि सरकार के पक्ष में जो अच्छा भी हो रहा है उसके लिए उसको समर्थन करना।
बाबूजी क्या नाम है आपका?
हाँ, संतराम निषाद मेरा नाम भैया।
निषाद साहब, आपका गमछा में थोड़ा सा कलर डिफरेंट आ रहा है।
गौछा से क्या होता है, दिल में भैया फूल है, बस फूल है, फूल है। संजय निषाद हमारे वहाँ है, संजय निषाद है भारतीय पार्टी में ना।
हाँ, तो क्या लग रहा है निश, निषादों ने एक तरफ राम की नैया पार लगाई थी, अब की बार लगा रहे नैया पार?
हाँ हाँ, भारतीय जनता पार्टी के नैया पार करेंगे निषाद लोग, एकदम कटिबद्ध हैं हम लोग भैया।
जय श्री राम।
और भारतीय जनता पार्टी भोजन की व्यवस्था, मकान की व्यवस्था, लाइट की व्यवस्था, लेटरिन की व्यवस्था, भोजन पकाने गैस की व्यवस्था, रोड की व्यवस्था भारतीय जनता पार्टी ने किया है। माननीय मोदी जी हमारे ऐसे गरीबों के मसीह हैं, पाँच साल मेरी उनको उम्र लग जाए।
वाह वाह, जय
मतलब आपकी उम्र लग जाए।
जी जी, मैं पाँच साल पहले मर जाऊं, वो अभी अभी कम, कम से कम पचास साल जिए और भारत की बागडोर लेकर चले भैया। मैं निषाद हूँ, पक्का निषाद हूँ, प्रभु श्री रामचंद्र जी का भक्त हूँ और मोदी जी भी भगवान प्रभु रामचंद्र के भक्त हैं, हमारे गरीबों के मसीहा और दाता हैं। राशन पानी, घर द्वार, बिजली व्यवस्था, सारी व्यवस्था माननीय मोदी जी ने दिया है। पिछली सरकारों ने कुछ नहीं दिया। वारे माननीय मोदी जी, हम छपरा में रहते थे लेकिन इतना आवास दे दिया है, हमको लुकाने की जगह। हमारे माता पिता, छोटे बच्चे मोदी जी के दिए हुए मकान में रह रहे हैं और मौज कर रहे हैं। चौबीस घंटा बिजली, सोलर लाइट की भरमार, सड़क की भरमार, अन्न अन्न पानी, सारी व्यवस्था निषादों को दिया है।
अखिलेश जी तो कह रहे हैं कि सबसे ज्यादा झूठ बोलते हैं मोदी योगी।
भैया जहां तक अखिलेश की बात है, जहां तक अखिलेश की बात है साहब ना, वो अखिलेश एक मतलब जात यादव, यादव हम अति पिछड़े कहे जाते हैं, यादव हम लोगों के मसीहा बनना चाहते हैं कि मैं तुम मल्लाहों का ठाकुर हूँ, पालों का ठाकुर हूँ और क्या कहते हैं मौर्य का ठाकुर, ये ठाकुर बनना चाहते हैं। माननीय अखिलेश जी या मुलायम जी, मैं सम्मान करता हूँ, लेकिन मात्र यादव ही यादव को देखा। पुलिस की भर्ती, फौज की भर्ती, फौज की मानिए नहीं, उत्तर प्रदेश में पुलिस की भर्ती, दरोगा देखिए हर थाने पर पुलिस, ये सो सब फैला दिया अपना जाल। व्यक्तिगत यादव को ही देखा है, निषादों को तो कुछ नहीं, मर गए हम लोग। लेकिन माननीय मोदी जी ने ऐसा इंजेक्शन लगाया, हम जी गए।
कौन सा कौन सा इंजेक्शन लगा दिया ऐसा?
हाँ, घर दिया, भोजन दिया, बिजली दिया, लेटरिन व्यवस्था दिया, सड़क दिया, किसान निधि एक धूर अगर जमीन है किसान निधि में छः हजार साल, और हमारे मा, माता जी को अब ले पाँच सौ रुपया मिलता था, अब एक हजार हो गया।
हम्म।
अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी तो पंद्रह सौ मेरी माता जी पाएंगी। और किसान निधि में तो आप जान ही रहे हैं कि छः हजार महीना।
और भी लोग हैं, क्या नाम है भाई साहब?
अरविंद कुमार दुबे।
दुबे साहब, आप क्या देख रहे हैं, क्या माहौल लग रहा है यहाँ का?
बस भाजपा। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, 110 परसेंट।
तो आप देख सकते हैं एक तरफ हिजाब की वकालत हो रही थी तो यहाँ पे सभी के सभी लोग भगवा गमछा बांध करके चले आए हैं। भाई साहब क्या नाम है?
अनुराग मिश्रा।
मिश्रा जी, क्या लग रहा है माहौल?
इस बार 110 परसेंट है कि यहाँ से बीजेपी 100 परसेंट है कि बीजेपी की यहाँ से विजय होगी। इसौली विधान पक्का है। इसौली और योगी जी के नेतृत्व में बीजेपी की सरकार भी बनेगी।
क्या नाम है भाई साहब?
शैलेश मिश्रा हमारा नाम है। भारतीय जनता पार्टी को हम लोग जिताने के लिए कोशिश कर रहे हैं। विधानसभा इसौली प्रचंड जीत होगी।
कैसे वादा कर रहे हो अब की बार ऐसा?
वादा कर रहे हैं जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, और जो हमारे विधानसभा इसौली में गुंडे हैं इनको मार भगाएंगे हमारे योगी जी। दस मार्च को इनको हम पता दिखाएंगे।
क्या नाम है बाबूजी आपका?
दयाराम तिवारी।
तिवारी जी, कहाँ जा रहे हैं बाइक लेके?
हम जा रहे हैं अभी ट्यूबवेल पे, अभी योगी जी का भाषण सुनेंगे।
पहले बटन दबा दें फिर भाषण सुनेंगे।
नहीं नहीं, पहले भाषण सुनेंगे, बटन भी दबाएंगे। हम लोग भाजपाई हैं। हाँ, विकास के मुद्दे रहेंगे।
क्या मुद्दे रहेंगे अब की बार?
हाँ, सब।
कह रहे हैं अखिलेश जी तो योगी मोदी तो झूठ बोलते हैं।
अखिलेश खुद ही झूठ बोल रहे हैं। अखिलेश की सरकार थी, हम लोग देख चुके हैं। हाँ।
अरे चोर को चोरी तो नजर आएगा।
हैं?
हाँ,
क्या लग रहा है माहौल? सुल्तानपुर क्या सोच रहा है अब की बार?
तो पांच के पांचों सीट बीजेपी, पांचों।
पांचों की पांचों बड़ा दावा कर रहे हैं। भाई साहब क्या नाम है? क्या नाम है?
पंकज शुक्ला।
शुक्ला जी, क्या लग रहा है माहौल, कहाँ जा रहे बाइक लेके?
हमें राजनीति से कोई मतलब नहीं है ना।
क्या लग रहा है, वोट तो करेंगे?
और तो करेंगे।
दादा क्या नाम है आपका?
हमारा सत्यदेव दुबे।
दुबे साहब, क्या देख रहे हो, आपके सफेद बाल हो गए, उम्र भी काफी हो गई, तो क्या कुछ बदलाव नजर आया योगी सरकार आने के बाद, अखिलेश सरकार में कुछ?
अरे बिल्कुल बदल बिल्कुल बदलाव आया, जो पहले कभी नहीं हुआ था वह आज हो रहा है।
हम्म ऐसा क्या कर दिया?
ऐसा कर दिया, हमारे मंदिर नहीं बन रही थी, मंदिर बनवा दिया, तमाम धार्मिक सड़कें बनवा दिया, हम लोग राशन पानी ये मिल रहा है, पेंशन वृद्धा मिल रही है, वृद्धा और क्या चाहिए हम लोगों को।
हम्म मतलब खुश हैं कुल मिला के।
हाँ हाँ हम खुश हैं, बिल्कुल खुश हैं।
अखिलेश जी कह रहे हैं अब की बार हमारे बुलडोजर सरकार तो गई,
हम्म।
बुलडोजर आ रहा है फिर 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 आ रहा है दस तारीख के बाद।
आ रहा फिर।
हाँ
अब की अखिलेश पे बुलडोजर चलेगा।
मतलब वहां गरजेगा।
हाँ वहाँ गरजेगा।
क्या नाम है बाबूजी?
ब्रह्मान दुबे।
दुबे साहब, आप क्या से देख रहे हैं, बुजुर्ग आदमी है, कितना बदलाव नजर आया?
योगी जी जीतेंगे।
बदलाव क्या नजर आ रहा है?
जो सत्तर साल में नहीं हुआ वो अब पाँच साल पाँच वर्षों में हुआ है।
हम्म कुछ नजर आ रहा है कुछ बदलाव?
हाँ। हाँ काफ़ी कुछ।
क्या
जमीनी स्तर से गांव से लेकर और शहर तक, गांव से लेकर शहर तक। हम हम इंडिया के अपने प्रांत की बात कर रहे हैं, विश्व की कहाँ।
सुल्तानपुर के लोग क्या सोच रहे हैं अब की बार?
योगी सरकार ही आएगी सौ।
महाराज जी क्या नाम है?
ऋषि राम त्रिपाठी।
त्रिपाठी जी, क्या लग रहा है माहौल अब की बार, क्या चल रहा है?
बहुत बढ़िया लग रहा है बाबू, बहुत अच्छा।
साइकिल चल रही है, कमल चलेगा?
नहीं नहीं, कमल चल रहा है, कमल चलेगा।
अखिलेश जी तो कह रहे हैं साइकिल दौड़ रही है,
अच्छी बात है, ठीक कह रहे हैं अखिलेश जी।
तो यहाँ क्या सोच रहे हैं अब की बार?
कमल
सुल्तानपुर क्या मन बना करके कर रहा है वोट?
कमल, हाँ, भगवान को चढ़ाइए, भगवान को चढ़ाइए, विष्णु को प्रसन्न।
कमल, एक ही बात हो गई साहब। ए? प्रसन्न है। तो बाबूजी कह के चले गए, कमल को भगवान को प्रसाद के रूप में चढ़ाइए, और ऐसे ही लोगों की जनता की राय आप तक हम पहुंचाते रहेंगे। जुड़े रहिएगा। जय हिंद, जय भारत।